स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। आज के लेक्चर में राजस्थान सर्कल का mts postman का दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन पेपर करेंगे। डिपार्टमेंट और जीके के सभी क्वेश्चंस को कवर करेंगे और इसके मैथ वाले पोर्शन के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और साथ में रेगुलर क्लासेस में आप जुड़ना चाहते हैं किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए, पीएसए के लिए या postman mts के लिए, तो आप स्क्रीन पे दिए नंबर पे मैसेज करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज की वीडियो का। Which of the following post offices do not exist in India? निम्नलिखित में से कौन सा डाकघर भारत में मौजूद नहीं है? ऑप्शंस हैं आपके पास हेड पोस्ट ऑफिस, आगे ऐसा post office, branch post office या फिर Jan Dhan post office. Correct answer क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। जनधन डाकघर, इस तरह के कोई भी डाकघर भारत में एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तो डाकघर जो है वो तीन ही प्रकार के होते हैं, या वो हेड ऑफिस होंगे, या वो सब ऑफिस हो सकते हैं, या फिर वो ब्रांच पोस्ट ऑफिस होते हैं। तो तीन ही श्रेणियों के डाकघर भारत में एग्जिस्ट करते हैं। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। Which of the following is not a postal holiday? निम्नलिखित में से कौन सा डाकघर अवकाश नहीं है? तो टोटल जो है सेवनटीन हॉलीडेज होती हैं पोस्ट ऑफिस में, जिसमें से फोर्टीन हॉलीडेज जो है वो कंपलसरी हर एक सर्कल में मनाई जाती हैं और तीन हॉलीडेज जो है वो वेरी करती हैं सर्कल टू सर्कल, यानी कि हर एक सर्कल में वो अलग अलग रहती हैं। हमें यहाँ पे क्या बताना है कि कौन सा डाकघर अवकाश नहीं है। ऑप्शन है आपके पास बुद्ध पूर्णिमा, महावीर जयंती, रक्षाबंधन या फिर गुड फ्राइडे। करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। रक्षाबंधन जो है पोस्ट ऑफिस हॉलीडे नहीं है, यानी कि रक्षाबंधन वाले दिन पोस्ट ऑफिस में छुट्टी नहीं होती है। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Which of the following is not a mode of payment of postage? निम्नलिखित में से कौन सा डाक व्यय भुगतान का तरीका नहीं है? ऑप्शन है आपके पास postage stamps, postal stationery, franking of letters या फिर रेवेन्यू स्टैम्प्स। करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। तो किसी भी डाक वस्तु को आप जब पोस्ट करते हैं, पोस्ट करने के लिए आपको जो पोस्टेज चार्जेस का भुगतान करना पड़ता है, उसके लिए आप डाक टिकटों का उपयोग कर सकते हैं, पोस्टल स्टेशनरी का उपयोग किया जा सकता है और यहाँ तक कि आप फ्रैंकिंग मशीन की शॉप का उपयोग भी कर सकते हैं। लेकिन जो राजस्व टिकट होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जिनको इशू किया जाता है, पोस्ट ऑफिस के द्वारा जिनको बेचा जाता है, इनका उपयोग पोस्टेज चार्जेस का भुगतान करने के लिए नहीं किया जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Who issue licence for the use of franking machine? Franking machine के उपयोग के लिए लाइसेंस कौन जारी करता है? ऑप्शन है आपके पास post master, head of postal division, head record office या फिर head of the circle. Correct answer क्या आ जाएगा? तो फ्रैंकिंग मशीन का जो लाइसेंस होता है सुपरिटेंडेंट या सीनियर सुपरिटेंडेंट के द्वारा जारी किया जाता है। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? बी हो जाएगा, head of the postal division. डाक मंडल का प्रमुख कौन होता है? अधीक्षक या फिर वरिष्ठ अधीक्षक होता है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी।
Every letter, packet or parcel has to be stamped with the date stamp of at least how many post offices? प्रत्येक पत्र, पैकेट या पार्सल पर कम से कम कितने डाकघरों की तारीख मोहर लगी होनी चाहिए? तीन, दो, एक या फिर चार। करेक्ट आंसर आपके पास क्या हो जाएगा? बी आ जाएगा। तो जितने भी पत्र होते हैं, पैकेट या पार्सल होते हैं जिन्हें पोस्ट किया जाता है, तो उनके ऊपर कम से कम दो डाकघरों की तारीख मोहर अवश्य लगनी चाहिए। और ये दो डाकघर जो है वो कौन कौन से होते हैं? एक होता है ऑफिस ऑफ पोस्टिंग, दूसरा होता है ऑफिस ऑफ डेस्टिनेशन। ठीक है, एक पोस्टिंग का कार्यालय और दूसरा गंतव्य का कार्यालय। इन दोनों डाकघरों की कम से कम प्रत्येक पत्र, पैकेट या पार्सल के ऊपर मोहर लगी होनी चाहिए। बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। The manufacture and use of fictitious postage stamps for any purpose whatsoever is prohibited and is an offence under which of the sections of Indian Penal Code? किस किसी भी उद्देश्य के लिए नकली डाक डाक टिकटों का निर्माण करना या फिर उनका उपयोग करना निषिद्ध है और यह भारतीय दंड संहिता की किस धारा के तहत एक अपराध है? तो आप नकली जो डाक टिकट होते हैं ना उनका निर्माण कर सकते हैं और ना ही उनका उपयोग कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसा करते हैं तो यह एक ऐसा एक दंडनीय अपराध है। और भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंडर यह आ जाता है? Section four zero six A, section three zero seven A, section three zero two A या फिर section two sixty three A. Correct answer आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। क्या धारा दो सौ तिरसठ ए के तहत ये दंडनीय अपराध है। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, letters or other articles intended to be registered or insured must be presented at the post office at least how much time before the time fixed for the closing of any particular mail. पत्र या अन्य लेख जो पंजीकृत या बीमाकृत होने के लिए अभिप्रेत हैं उन्हें डाकघर में किसी विशेष डाक को बंद होने के लिए निर्धारित समय से कम से कम कितना समय पहले प्रस्तुत किया जाना चाहिए? Fifteen minutes, half an hour, one hour या फिर नो फिक्स्ड टाइम, कोई भी निश्चित समय नहीं है। अब मान लीजिए किसी भी डाकघर से जो डाक का प्रेषण किया जाता है, डिस्पैच किया जाता है, वो किया जाता है तीन बजे और उसमें प्रेषित किए जाने वाली डाक को बंद करने का समय कितना है? दो बजे, यानी कि दो बजे ऐसी डाक को जिसे तीन बजे प्रेषित किया जाना है उसे बंद किया जाएगा। कब किया जाएगा? दो बजे बंद किया जाएगा। अब यहाँ पे क्या बोला गया कि ये जो दो बजे बंद करने का समय है, इस समय से कितना समय पहले आपको इस डाक में भेजे जाने वाले लेखों को प्रस्तुत करना चाहिए डाकघर में। मान लीजिए आप कोई भी रजिस्टर्ड आर्टिकल है आप पोस्ट करना चाहते हैं और रजिस्टर्ड आर्टिकल जो है उनका जो प्रेषण है वो तीन बजे किया जाएगा, जिसके लिए डाक जो है वो दो बजे ही बंद कर दी जाती है। तो आपको क्या बोला जाएगा कि आप कम से कम आधा घंटा पहले, ठीक है, दो बजे से आधा घंटा पहले आप उस डाक वस्तु को डाकघर में प्रस्तुत करें जिसके लिए आप पंजीकरण करवाना चाहते हैं, जिसकी आप इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा। ठीक है, डाक को बंद करने का जो निर्धारित समय होता है उससे कम से कम आधा घंटा पहले आपको उन डाक वस्तुओं को डाकघर में प्रस्तुत करना चाहिए। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आ जाएगी।
अगला क्वेश्चन आपके पास, where should stamps be affixed on the address side of a letter or packet. किसी भी पत्र या पैकेट के पते वाली साइड डाक टिकट कहाँ पे लगाने चाहिए? राइट हैंड टॉप कॉर्नर में, left hand top corner, right hand bottom corner या फिर कहीं भी आप लगा सकते हैं। तो ये बहुत बार क्वेश्चन अभी आ चुका है। मान लीजिए आपके पास ये लेटर है तो इस वाले कोने में डाक टिकट लगाए जाते हैं और ये कौन सा कोना होता है? राइट हैंड टॉप कॉर्नर होता है। करेक्ट आंसर आपके पास इस क्वेश्चन का क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा, दाहिने हाथ के ऊपरी कोने में डाक टिकटों को लगाया जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन चलते हैं, the sender of a postal article posted in India may have it withdrawn from the post or have its address altered subject to which of the following. Bharat में पोस्ट किए गए डाक लेख का प्रेषक लेख को डाक से निकाल सकता है या फिर इसके पते में परिवर्तन कर सकता है यदि the article has not been delivered, यदि लेख जो है वो वितरित नहीं किया गया है, the article has not been destroyed, लेख को नष्ट नहीं किया गया है, article has not been seized, या फिर लेख को जब्त नहीं किया गया है, या फिर all of the above. Correct answer क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। हालांकि आउट ऑफ सिलेबस ये क्वेश्चन है लेकिन पूछा गया है। अब मान लीजिए कोई भी व्यक्ति क्या करता है, एक डाक वस्तु को पोस्ट कर देता है, ठीक है, डाकघर के द्वारा उसको आगे भेज दिया गया, प्रेषित कर दिया गया, लेकिन बाद में अगर सेंडर जब वो चाहता है कि मेरी डाक वस्तु मुझे वापस चाहिए, मैं इसको नहीं चाहता कि प्राप्तकर्ता को दिया जाए, तो ऐसी कंडीशन में उस डाक वस्तु को वो डाक से निकाल सकता है। या फिर दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है, वो चाहता है कि उस डाक वस्तु का जो प्राप्त करता है उसके बारे में कोई परिवर्तन किया जाए, यानी कि डाक वस्तु के ऊपर जो प्राप्तकर्ता का पता लिखा हुआ है उसमें कोई परिवर्तन किया जाए, तो ऐसी कंडीशन में वो ऐसा करने के लिए अधिकृत होता है, ठीक है। लेकिन कैसे, अगर डाक वस्तु को कहीं भी वितरित नहीं किया गया है, अभी तक उसका अगर वितरण नहीं हुआ है तभी वो कर पाएगा, अगर वितरित कर दिया तब कैसे किया जाएगा, नहीं किया जा सकता। दूसरी बात, अगर लेख को नष्ट ना किया गया हो तभी वो ऐसा करने में सक्षम होगा, अगर लेख को नष्ट कर दिया गया हो तो वो कैसे ऐसा परिवर्तन कर सकता है, वो नहीं कर सकता। आगे चलते हैं, अब कोई भी डाक वस्तु भेजी जाती है, अगर उसको किसी भी कानून के उल्लंघन में या फिर किसी भी अन्य वजह से उसको जब्त कर लिया जाए, और जिसको जब्त कर लिया जाए तब भी वो उस डाक वस्तु को डाक से निकाल नहीं सकता, ना ही उसके पते में परिवर्तन कर सकता है। तो करेक्ट आंसर क्या आएगा, डी आ जाएगा। अगर ये सारी कंडीशंस को वो सेटिस्फाई करता है, अगर उसका वितरण नहीं हुआ है, उसको नष्ट नहीं किया गया है और ना ही उसको सीज किया गया है, तभी वो उसकी डाक वस्तु के पते में या फिर उसको डाक से निकालने में सक्षम होगा। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। A registered article can be detained in the post office for how many days if the address is not at the address। यदि प्राप्तकर्ता पते पर नहीं है तो एक पंजीकृत वस्तु कितने दिनों तक डाकघर में रोकी जा सकती है? Three days, four days, seven days या फिर फिफ्टीन डेज। करेक्ट आंसर क्या आएगा, सी आ जाएगा। सात दिनों के लिए मैक्सिमम इसको रोका जा सकता है। कोई भी पंजीकृत वस्तु है उसका जो प्राप्त करता है उसके बारे में पता नहीं चल पाता है या वो पते पर मिलता नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में उस डाक वस्तु को अधिकतम सात दिनों की अवधि के लिए डाकघर में रोक कर रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। What is the fees for recall of a postal article? डाक वस्तु को वापस बुलाने का शुल्क क्या होता है? पाँच रुपये, छः रुपये, दस रुपये या फिर पंद्रह रुपये। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? तो अगर इनलैंड आर्टिकल होगा, इनलैंड आर्टिकल को वापस बुलाने के लिए छः रुपये लिए जाएंगे। और कैसे लिए जाते हैं? आपको डाक टिकटों के माध्यम से इनका भुगतान करना होता है। और दूसरे फॉरेन आर्टिकल जो होते हैं उनके लिए कितने लिए जाते हैं? तीस रुपये लिए जाते हैं। तो यहाँ पे सेम आपने अपनी डाक वस्तु जो है वो भेज दी, लेकिन वापस आप उसको बुलाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि उसका वितरण जो है वो आपको ही वापस किया जाए, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है? शुल्क देना पड़ता है। कैसे देना पड़ता है? पोस्टेज स्टैम्प्स के रूप में, डाक टिकटों के रूप में। और इनलैंड आर्टिकल की बात करेंगे तो उसके लिए छः रुपये का भुगतान आपको करना पड़ेगा। बी ऑप्शन जो है करेक्ट आ जाएगी। What is the maximum weight of a book packet? Book packet का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? Two K G, four K G, five K G या फिर टेन के जी। तो कोई भी बुक पैकेट है मैक्सिमम उसको पाँच किलोग्राम तक भेजा जा सकता है। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। इसमें मोस्टली पूछा जाने वाला क्वेश्चन कौन सा है? पैटर्न एंड सैम्पल पैकेट के बारे में, ठीक है, पैटर्न और नमूना पैकेट के बारे में मोस्टली क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसका वजन जो है टू के जी रहता है। या फिर ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट, क्योंकि सभी एक ही श्रेणी में आते हैं, किसकी? पैकेट वाली श्रेणी में, तो ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट का भी मोस्टली पूछा जाता है सेवन के जी। तो ये तीनों आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन चलते हैं। What is the maximum weight of a registered parcel booked in a branch post office? शाखा डाकघर में बुक किए गए पंजीकृत पार्सल का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? Five K G, eight K G, ten K G या फिर twenty five K G. Correct answer आपके पास थर्टीन का क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा, टेन के जी हो जाएगा। अब कहीं पूछा जाए अनरजिस्टर्ड पार्सल है कि अनरजिस्टर्ड पार्सल को कहीं भी बुक किया जाए बी ओ में, एच ओ या एस ओ में, उसकी वेट लिमिट कितनी रहेगी? फोर के जी रहेगी, चार किलोग्राम रहेगी। अब कभी भी पार्सल जो है वो ब्रांच ऑफिस से जुड़ा हुआ है क्या और कैसा है, वो रजिस्टर्ड है, पंजीकृत है, अगर उसको एच ओ से भेजा जा रहा है, एस ओ से भेजा जा रहा है, कहाँ को ब्रांच ऑफिस को भेजा जा रहा है, तो वो ब्रांच ऑफिस से जुड़ा हुआ है। अगर उसको शाखा डाकघर से बुक किया जा रहा है तब भी वो शाखा डाकघर से जुड़ा हुआ है। तो जब भी कोई आपका पंजीकृत पार्सल ब्रांच पोस्ट ऑफिस से जुड़ा हुआ होगा, चाहे उसे ब्रांच ऑफिस के लिए संबोधित किया गया हो, चाहे ब्रांच ऑफिस से उसे संबोधित किया गया हो, उसकी जो वेट लिमिट है वो कितनी रहती है? टेन के जी रहती है, दस किलोग्राम। और नॉर्मल अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि what can be the maximum weight of a parcel, parcel का अधिकतम वजन क्या हो सकता है, तो वहां पे आपका जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा? ट्वेंटी के जी आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे शाखा डाकघर में पूछा गया है, करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। What is the highest denomination of an Indian postal order? भारतीय पोस्टल ऑर्डर का उच्चतम मूल्य वर्ग कौन सा है? दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये या फिर one hundred rupees. Correct answer आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा।
ठीक है, तो वन हंड्रेड रुपीज़ जो है अधिकतम, सबसे अगर ऊंचा उच्चतम मूल्य वर्ग का कोई पोस्टल ऑर्डर है वो कौन सा है, सौ रुपये का है। अब पोस्टल ऑर्डर जो वो कितने होते हैं, आठ मूल्य वर्गों के होते हैं। कौन कौन से आ जाएंगे, एक, दो, पाँच, आगे चलते हैं सात, दस, आगे उसके बाद बीस आ जाएंगे, फिर उसके बाद पचास आ जाते हैं और सबसे हाईएस्ट डिनोमिनेशन का वन हंड्रेड। और इनके लिए हम कमीशन की बात करें, इसके लिए कितना लगेगा, एक रुपया लगेगा, एक, दो, पाँच, सात और दस के लिए। वहीं पे पचास के लिए कितना लगेगा, पाँच रुपये, बीस के लिए दो रुपये और सौ रुपये वाले के लिए दस रुपये लगते हैं। तो ये कमीशन आपको साथ में याद रखनी है, ठीक है। अभी प्रेजेंट में ध्यान रखना है कि आपके पास एक, दो, पाँच और सात वाले जो I P O हैं वो बनने बंद हो गए हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि वो अब चलेंगे नहीं, पोस्ट ऑफिस में अभी तक उनकी बिक्री होती है, उनका यूज़ किया जा सकता है, लेकिन आगे इनका कोई इंडेंट नहीं बनेगा। इस चीज़ को आपने ध्यान रखना है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, the demurrage charge on value payable article is recovered from addressee after how many days. मूल्य दे वस्तुओं पर विलंब शुल्क कितने दिनों के बाद प्राप्तकर्ता से वसूल किया जाता है? ऑप्शन है five days, seven days, ten days या फिर फिफ्टीन डेज। तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, सात दिनों के बाद। तो फिफ्टींथ की सी ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी, बी आ जाएगी। तो उसमें भी दो तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे यहाँ पे एट्थ डे भी लिखा हो सकता था, तब हम कंफ्यूज हो जाते हैं। ध्यान रखना जब भी पूछा जाएगा कौन से दिन के बाद, क्या तो यहाँ पे क्या पूछा गया, कितने दिनों के बाद, तो कितने दिनों के बाद, सात दिनों के बाद, यानी कि कौन से दिन से, आठवें दिन से। अगर पूछा जाए कौन से दिन से, तब आपके पास आंसर आएगा आठवें दिन से। कितने दिनों के बाद पूछा जाएगा तब आपके पास क्या आ जाएगा, सात दिनों के बाद आ जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं। The impression of a frank should consist of two dies. One is value die. What is the name of other die? Frank की छाप में दो डाइज शामिल होने चाहिए, एक वैल्यू डाई होती है और दूसरी का नाम क्या है, frank die, red die, free die या फिर लाइसेंस डाई। तो फ्रैंकिंग की छाप जो होती है उसमें दो डाइज होनी चाहिए तभी उसको मान्य किया जाएगा। और ये दो डाइज जो है वो कौन कौन सी होती हैं, एक आपके पास लाइसेंस डाई होती है, दूसरी वैल्यू डाई होती है। तो वैल्यू डाई ऑलरेडी दे रखी है, दूसरी कौन सी हो जाएगी आपके पास, लाइसेंस डाई हो जाएगी। सिक्सटीन्थ की डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। What is the fees for acknowledgement of a registered article? एक पंजीकृत लेख की पावती के लिए क्या शुल्क लिया जाता है? एक रुपये, पाँच रुपये, तीन रुपये या फिर कोई भी शुल्क आपको नहीं देना पड़ेगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा तीन रुपये का भुगतान आपको करना पड़ेगा। जब भी पंजीकृत वस्तु के साथ एक्नॉलेजमेंट लगेगी तीन रुपये। इंश्योर्ड आर्टिकल की बात करें बीमित लेख के साथ, तो इसके लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं देने होते हैं अगर इंश्योर्ड आर्टिकल के साथ एक्नॉलेजमेंट भेजना चाहते हैं। अगर नहीं, वो कंपलसरी होती है। जब भी आप कोई बीमित वस्तु भेजते हैं उसके साथ पावती कंपलसरी होती है, अनिवार्य होती है और उसके लिए आपको चार्जेस भी नहीं देने पड़ते हैं। बात करें स्पीड पोस्ट आर्टिकल की, तो स्पीड पोस्ट के साथ एक्नॉलेजमेंट नहीं लगाई जाती है। इसके साथ जो लगाया जाता है उसे कहते हैं प्रूफ ऑफ डिलीवरी, जिसके लिए दस रुपये का भुगतान आपको करना पड़ेगा।
अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन आपके पास, what is the maximum weight of a blind literature packet. अभी हमने ऊपर एक क्वेश्चन किया था बुक पैकेट जो है उसका मैक्सिमम वजन कितना हो सकता है, वहीं से मैंने तब भी बोला था कि आप ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट, पैटर्न और सैम्पल पैकेट, इनके वजन के बारे में ज़रूर पूछा जाता है। तो नेत्रहीन साहित्य पैकेट का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? Five K G, seven K G, eight K G या फिर टेन के जी। करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा। ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट का अधिकतम वजन सात किलोग्राम हो सकता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। In which of the following cases registration is compulsory. निम्नलिखित में से किन मामलों में पंजीकरण अनिवार्य है? Any parcel exceeding four kilogram in weight, कोई भी पार्सल जिसका वजन चार किलोग्राम से अधिक हो जाता है। Any insured article, any value payable article या फिर all of this. Correct answer क्या आएगा? डी आ जाएगा। इन सभी के लिए पंजीकरण अनिवार्य हो जाता है। ऊपर भी हमने क्या कि कोई भी अनरजिस्टर्ड पार्सल भेजना चाहता है अधिकतम चार किलोग्राम तक भेज सकता है। कोई भी व्यक्ति जो चार किलोग्राम से अधिक वजन का कोई पार्सल भेजना चाहता है तो उस पार्सल के लिए उसे पंजीकरण करवाना पड़ेगा। तो ये ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगी, पंजीकरण अनिवार्य है। जब कोई भी इंश्योर्ड आर्टिकल है, कोई भी बीमित वस्तु भेजी जाती है तो सबसे पहले उसकी रजिस्ट्रेशन की जाती है, पंजीकरण किया जाता है। और वैल्यू पेबल आर्टिकल के मामले में भी सेम रहता है। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। What is the quarterly rent of a post box और ए पोस्ट बैग? पोस्ट बॉक्स या पोस्ट बैग का तिमाही किराया कितना है? पचास रुपये, सत्तर रुपये, अस्सी रुपये या फिर one hundred rupees. Correct answer आपके पास ट्वेंटी का क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। एक चीज़ ध्यान में रखनी है, जब भी और लग जाए तो मतलब दोनों का अलग अलग बताना है। अगर पोस्ट बॉक्स हम एक तीन महीने के लिए लेते हैं किराए पर तो उसके लिए आपको पचास रुपये का भुगतान करना पड़ेगा। पोस्ट बैग अगर हम तीन महीने के लिए किराए पर लेना चाहते हैं तब भी हमें कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा? पचास रुपये। अगर यहाँ पे एंड लिखा होता उसका क्या मतलब हो जाना था? दोनों के लिए पूछा गया है तो दोनों के लिए कितना हो जाएगा? एटी रुपये हो जाएगा। तो इसको ध्यान में रखना है। इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। और दोनों के लिए पूछा जाए तो कितना आएगा? एट्टी रुपीज आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what is the maximum limit of sum assured in postal life insurance. डाक जीवन बीमा में बीमित राशि की अधिकतम सीमा क्या है? दस लाख रुपए, बीस लाख रुपए, पच्चीस लाख या फिर पचास लाख रुपए। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी हो जाएगा। कोई भी व्यक्ति जो पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस करवाना चाहता है मैक्सिमम पचास लाख रुपए तक करवा सकता है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। How many transactions through international money transfer service I M T S can be received by a single beneficiary in a calendar year? अब यहाँ पे बोला गया received by, इसका क्या मतलब हो जाएगा? अंतर्राष्ट्रीय धन अंतरण सेवा के माध्यम से एक कैलेंडर वर्ष में एक लाभार्थी द्वारा कितने लेन देन प्राप्त किए जा सकते हैं। अब देखो आपकी जो इंटरनेशनल मनी ट्रांसफर सर्विस है इसमें केवल इनवर्ड रेमिटेंस की अनुमति है, यानी कि फॉरेन कंट्री से भारत के लिए पैसे भेजे जा सकते हैं, लेकिन भारत से फॉरेन कंट्री के लिए इसमें पैसे नहीं भेजे जाएंगे। Only inward remittance is permissible, not outward remittance, ठीक है। तो इसमें आपको आउटवर्ड या जावक प्रेषण की अनुमति नहीं है, इसमें केवल आवक प्रेषण की अनुमति है। तो कोई भी फॉरेन कंट्री से भारत में लाभार्थी के लिए इंटरनेशनल मनी ट्रांसफर सर्विस के माध्यम से पैसे भेजना चाहता है एक कैलेंडर ईयर में, ठीक है। एक कैलेंडर ईयर कब से शुरू होगा? एक जनवरी से लेके जो भी इकतीस दिसंबर आएगी तब तक, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर कब से शुरू होता है? थर्टी फर्स्ट फर्स्ट अप्रैल से लेके कब तक रहता है? थर्टी फर्स्ट मार्च तक रहता है। तो एक कैलेंडर वर्ष में यानी कि एक जनवरी से लेके इकतीस दिसंबर तक एक व्यक्ति के लिए मैक्सिमम जो तीस ट्रांजैक्शंस भेजे जा सकते हैं। तो ट्वेंटी टू की से ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? यहाँ पे डी आ जाएगी। और ध्यान रखना एक सिंगल ट्रांजैक्शन में two thousand five hundred U S D, ठीक है, two thousand five hundred U S D dollar से ज़्यादा नहीं भेजे जाएंगे सिंगल ट्रांजैक्शन में। तो डी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट आ जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं, When is the license of business reply service renewed every year? तो फिर से मैं वही चीज़ बोलूँगा, ठीक है, आउट ऑफ सिलेबस है लेकिन पीए वालों के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वो बिजनेस रिप्लाई सर्विस के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ते हैं, कैसे अगर कौन से क्वार्टर में लेते हैं, कितने चार्जेस देने पड़ते हैं, कब इसको रीन्यू किया जाता है, कौन इसको रीन्यू करता है, ये सारी चीज़ें हैं ना। तो postman और mts के सिलेबस में हम नहीं करते हैं, लेकिन mts में पूछा गया और आपको पता है कंपटीशन इतना है, दो मार्क्स आप कहीं ना कहीं प्रमोशन आपकी ले जा सकते हैं, ठीक है। तो प्रमोशन आपकी तभी होगी अगर आपको इस तरह के क्वेश्चंस भी साथ में आते होंगे, और वो तभी आएंगे जब आप पीए का सिलेबस साथ में करेंगे ना। तो बिजनेस रिप्लाई सर्विस का जो लाइसेंस है उसको हर साल कब रीन्यू किया जाता है, उसका नवीकरण जो है वो कब किया जाता है? तो जनवरी मंथ में, मार्च मंथ में, अप्रैल या फिर दिसंबर में। तो ट्वेंटी थर्ड की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? बी आ जाएगी। मार्च के महीने में इसका नवीकरण किया जाता है और रिन्यूअल की जो अवधि है यानी कि इसका नवीकरण जब मार्च महीने में कर दिया गया उसके बाद इसके नवीकरण की अवधि जो है वो कब से शुरू हो जाती है? फर्स्ट अप्रैल से शुरू हो जाती है, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल से शुरू होती है। तो इस तरह से इसका नवीकरण किया जाता है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, Which of the following transcribes in English the address written in a regional language on postal articles? निम्नलिखित में से कौन डाक लेखों पर क्षेत्रीय भाषा में लिखे पतों को अंग्रेजी में लिप्यंतरित करता है? ऑप्शन है आपके पास mail office, head post office, sorting office या फिर ट्रांस ट्रांसक्रिप्शन सेंटर। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा, लिप्यंतरण केंद्र के द्वारा किया जाता है। अब कोई भी डाक वस्तु जिसके ऊपर जो एड्रेस है वो लोकल लैंग्वेज में लिखा हुआ है, जैसे मान लीजिए पंजाब से उसको पोस्ट किया जाना है और उसके ऊपर एड्रेस जो है वो पंजाबी में लिखा हुआ है, लेकिन अब वो भेजा जाना है कश्मीर के लिए, कन्याकुमारी के लिए, जहाँ पे पंजाबी कोई पढ़ता नहीं है, किसी को आती नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में क्या किया जाता है, पंजाबी में लिखे हुए एड्रेस को चेंज किया जाता है। कैसे चेंज किया जाता है? लिप्यंतरण केंद्र में उसको इंग्लिश में ट्रांसक्राइब किया जाता है, इंग्लिश में उसका लिप्यंतरण किया जाता है, यानी कि जो एड्रेस पंजाबी में लिखा हुआ है उसे फिर से किस में लिखा जाएगा, इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा जाता है। और ये काम कौन करता है? ट्रांसक्रिप्शन सेंटर करता है। कहाँ पे स्थित होता है? सॉर्टिंग ऑफिस में स्थित होता है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी।
अगला क्वेश्चन चलते हैं, which of the following are travelling offices of the railway mail service working on a railway और रिवर स्टीमर लाइंस। निम्नलिखित में से कौन रेलवे या नदी स्टीमर लाइनों पर काम कर रहे रेलवे मेल सेवा के चल कार्यालय हैं? Transit sections, mail motors, mail office या फिर मूविंग पोस्ट ऑफिस। पच्चीस की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? ए आ जाएगी। ट्रांजिट सेक्शन उन्हें कहा जाता है, पारवहन अनुभाग उन्हें कहा जाता है। अब रेलवे मेल सर्विस जो होती है इसमें दो तरह के कार्यालय होते हैं, एक होते हैं चल कार्यालय, दूसरे होते हैं स्थिर कार्यालय। अभी जैसे ट्रांजिट सेक्शन है, ठीक है, तो यहाँ पे बोला गया रेलवे या नदी स्टीमर लाइनों पर ये काम करते हैं। ये कैसे हो जाएंगे? रेलवे मेल सेवा के चल कार्यालय होते हैं, इन्हें ट्रांजिट सेक्शन कहा जाता है। दूसरे होते हैं स्थिर कार्यालय, जैसे रिकॉर्ड ऑफिस है, मेल ऑफिस है, इस तरह के जो होंगे वो होते हैं stationery office of R M S. D section of the postal directorate which does not deal with any bags but only deals with the correspondence relating to procurement distribution of bags is known as but। डाक निदेशालय का डी अनुभाग जो किसी भी बैग से संबंधित नहीं है, लेकिन वो क्या करता है, थैलों के खरीद और वितरण से संबंधित पत्राचार जो होगा उसका उसका संबंध किससे हो जाएगा, इससे, जिसका हमारे पास यहाँ पे पूछा गया है, इसको कहेंगे क्या? क्या डाक निदेशालय का डी अनुभाग जो क्या करता है, जो खरीदे जाते हैं या वितरित किए जाते हैं उन थैलों से संबंधित पत्राचार से संबंधित होता है, उसे क्या कहेंगे? तो कौन सा इसका सही आंसर आ जाएगा? डी आ जाएगा। सेंट्रल बैग ऑफिस क्या होता है? D section of postal directorate, केंद्रीय थैला कार्यालय डाक निदेशालय का डी अनुभाग होता है और ये किसी भी थैलों से संबंधित नहीं होता है, केवल थैलों को वितरित करने वाले और खरीदने वाले जो पत्राचार होते हैं उनसे संबंधित ये होता है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। The trip from the headquarters of the set towards its out station is called as what? Set के मुख्यालय से बाहर के स्टेशन की यात्रा को क्या कहा जाता है? In trip, out trip, station trip या फिर हेडक्वार्टर ट्रिप। सत्ताईस की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? बी आ जाएगी, इसे आउट ट्रिप कहा जाता है। अब ट्रिप या फेरा जो है ये दो तरह का होता है, एक होता है इन ट्रिप, दूसरा होता है आउट ट्रिप। जब भी हेडक्वार्टर से कोई अपने बाहरी स्टेशन के लिए फेरा लगाता है या ट्रिप पे जाएगा उसको क्या कहेंगे? आउट ट्रिप कहेंगे। जब भी कोई बाहरी स्टेशन से हेडक्वार्टर स्टेशन के लिए आता है तो उसको उसके द्वारा की जाने वाली यात्रा को इन ट्रिप कहा जाएगा। तो इसका सही आंसर आपके पास बी आ जाएगा। The record office situated at the headquarters of R M S division is known as which of the following? R M S division के मुख्यालय में स्थित रिकॉर्ड कार्यालय को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? एक होता है आपके पास रिकॉर्ड ऑफिस, ठीक है, आगे चलते हैं, एक होता है हेड रिकॉर्ड ऑफिस और एक और होता है जिसे कहते हैं सब रिकॉर्ड ऑफिस। अब सबसे पहले रिकॉर्ड ऑफिस की बात करें तो ये आर एम एस का स्थिर कार्यालय होता है, ठीक है, तो हेड रिकॉर्ड ऑफिस भी और सब रिकॉर्ड ऑफिस सभी जो है आर एम एस के स्थिर कार्यालय होते हैं। अब सबसे पहले रिकॉर्ड ऑफिस की बात करें तो ये क्या करता है, जो भी इससे जुड़े अनुभाग होते हैं उनके कार्यपत्रों को तैयार करना, जांच करना और उनको उनको क्या करना, रिकॉर्ड में रखने का काम इसके द्वारा किया जाता है। और साथ साथ में और क्या करता है, उनको जितनी भी ज़रूरत होती है फॉर्म्स वगैरह की, थैलों वगैरह की या फिर स्टेशनरी वगैरह की, तो ये सारी चीज़ें इनके द्वारा सप्लाई की जाती हैं रिकॉर्ड ऑफिस के द्वारा अपने अनुभागों को। दूसरा बात करते हैं हेड रिकॉर्ड ऑफिस की, तो ये भी स्टेशनरी ऑफिस होता है आर एम एस का, लेकिन ये कहाँ पे स्थित होता है, situated at headquarter of R M S division. जो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कौन headquarter of R M S division में स्थित होता है, तो वो कौन है आपके पास, हेड रिकॉर्ड ऑफिस है। अट्ठाईस की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी, यहाँ पे बी आ जाएगी। तो हेड रिकॉर्ड ऑफिस जो है ये headquarter of R M S division में स्थित होता है। तो यहाँ पे क्या किया जाता है, जो भी ऑर्डिनरी ड्यूटीज होती हैं रिकॉर्ड ऑफिस के साथ में सैलरी या कॉन्टिजेंट बिल होते हैं पूरे डिवीजन के, उनको बनाने का काम कौन करता है, हेड रिकॉर्ड ऑफिस के द्वारा किया जाता है। उसी तरह से सब रिकॉर्ड ऑफिस होता है, ये कहाँ पे स्थित होता है, जहाँ पे मेल ऑफिस स्थित होता है, और ये भी स्टेशनरी ऑफिस होता है आर एम एस का। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन आपके पास what is the full form of A M P C. A M P C की फुल फॉर्म क्या आ जाएगी, a mail post centre, automatic mail processing centre, authorised mail posting centre या फिर Aadhaar based mail processing centre. Twenty nine की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी, इसको कहेंगे automatic mail processing centre. Correct answer क्या आ जाएगा आपके पास, बी आ जाएगा। Which is the branch of R M S where closed bags are received and dispatched, sorting of letter is not done in this branch. R M S की वह शाखा जहां पे बंद थैले प्राप्त होते हैं और भेजे जाते हैं और इस शाखा में पत्रों की छंटाई नहीं की जाती है, उसे हम क्या कहेंगे, करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा इसका, सी आ जाएगा, ट्रांजिट मेल ऑफिस उसे कहा जाता है। सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगी, परिवहन डाक कार्यालय। अगला क्वेश्चन चलते हैं, जी के वाला है। Which of the following cities never experience vertical rays of the sun during noon? निम्नलिखित में से किस शहर में दोपहर के समय कभी भी सूर्य की सीधी किरणें नहीं पड़ती हैं? करेक्ट आंसर डी आ जाएगा, न्यू दिल्ली। अगला क्वेश्चन चलते हैं। Where is India's permanent research station Dakshin Gangotri situated? Bharat का स्थायी अनुसंधान केंद्र दक्षिण गंगोत्री जो कहाँ पे स्थित है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, Antarctica. When did Constituent Assembly adopt national anthem? संविधान सभा ने राष्ट्रगान को कब अपनाया था? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, twenty fourth of January nineteen fifty. तो इसका सही आंसर आपके पास भी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, Gandhi ji Gandhi's fast in which jail led to the Poona Pact on twentieth of September nineteen thirty two. Gandhi ji का किस जेल में उपवास पूना पैक्ट से जुड़ा हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास यरवदा जेल आ जाएगा, सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगी। The famous artist Bismillah Khan was associated with which of the following? प्रसिद्ध कलाकार बिस्मिल्लाह खान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास बी आ जाएगा, शहनाई वादक थे, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी।
How many fundamental rights have been provided by the Constitution of India? Bharat के संविधान द्वारा कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो इसका थर्टी सिक्स का सही आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा, छः। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, you can get in trouble while lying and cheating others if you don't have which of the following. यदि आपके पास निम्नलिखित में से क्या नहीं है तो आप झूठ बोलने और दूसरों को धोखा देने से परेशानी में पड़ सकते हैं। तो उसका करेक्ट आंसर क्या आएगा? सी आ जाएगा। अगर आपके पास ईमानदारी नहीं है, ऑनेस्टी नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करेंगे? दूसरों से झूठ बोलेंगे, दूसरों को धोखा देंगे और फिर परेशानी में तो पड़ेंगे ही। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, written statement of policies and principles that guides the behaviours of all employees is called as but. नीतियों और सिद्धांतों का एक लिखित विवरण जो सभी कर्मचारियों के व्यवहार को निर्देशित करता है क्या कहलाता है? Code of ethics. ठीक है, इसका सी आंसर ही ए आ जाएगा आपके पास, उसे आचार संहिता कहेंगे। ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Fire temple is the place of worship of which of the following religious religions. अग्नि मंदिर निम्नलिखित में से किस धर्म का पूजा स्थल है? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास डी आ जाएगा, पारसी धर्म। और लास्ट क्वेश्चन है जीके का, when was Reserve Bank of India established? भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? First April nineteen thirty five. Correct answer क्या आ जाएगा आपके पास? सी हो जाएगा। आगे चलते हैं, पार्ट नंबर टू देख लेते हैं कि postman के लिए क्वेश्चन है आपके पास, the post office which remain open on Sundays, postal holidays and beyond normal working hours are known as but. ऐसे डाकघर जो कब खुले रहते हैं? रविवार वाले दिन, डाकघर अवकाश वाले दिन और सामान्य कामकाज के घंटों के बाद भी खुले रहते हैं, उन्हें क्या कहा जाएगा? ऑप्शंस हैं आपके पास abnormal post office, holiday post office, general post office या फिर night post office. Correct answer क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, रात्रि डाकघर उन्हें कहा जाता है। What are the maximum working hours for branch post office? शाखा डाकघरों के लिए अधिकतम कार्य घंटे क्या हैं? तीन घंटे, चार घंटे, पाँच या फिर आठ घंटे। तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। ब्रांच पोस्ट ऑफिस के जो मैक्सिमम वर्किंग आवर्स होते हैं कितने होते हैं? पाँच, और मिनिमम की बात करें कितने हो जाएंगे? फोर हो जाएंगे। Letter boxes marked for letters only are used for posting which kind of articles? किस प्रकार के लेखों को पोस्ट करने के लिए फॉर लेटर्स ओनली चिन्हित लेटर बॉक्स का उपयोग किया जाता है? अब कुछ स्पेशल लेटर बॉक्सेस होते हैं जिनके बाहर कुछ ना कुछ रिमार्क लिखा होता है या उनके बाहर कुछ ना कुछ चीज़ लिखी होती है। जैसे अगर किसी भी लेटर बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है फॉर लेटर्स ओनली, तो ऐसे लेटर बॉक्सेस में आप कौन सी डाक वस्तुएं पोस्ट करने के लिए डाल सकते हैं? तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? लेटर्स एंड पोस्ट कार्ड। ठीक है, पत्र और पोस्ट कार्ड ऐसे लेटर बॉक्सेस में पोस्ट किए जा सकते हैं। उसके बाद आपके एयरमेल लिखा हो सकता है या क्यू एम एस वाले लेटर बॉक्सेस हो सकते हैं, यानी कि उनके बाहर क्या मार्क किया होगा?
For airmail and Q M S articles only, तो उसमें आप केवल इसी श्रेणी के डाक वस्तुओं को पोस्ट कर सकते हैं। कौन से? जो एयरमेल आर्टिकल्स होंगे और क्यू एम एस आर्टिकल्स होंगे। तो ये स्पेशल लेटर बॉक्सेज होते हैं। अगर अन्य किसी डाक लेख को इनमें पोस्ट किया जाएगा तो उसको रोक लिया जाएगा, उसको जब्त कर लिया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा। What can be the maximum weight of a private inland letter card? निजी अंतर्देशीय पत्र कार्ड का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? तीन ग्राम, पाँच ग्राम, सात ग्राम या फिर टेन ग्राम। करेक्ट आंसर क्या आएगा आपके पास? ए आ जाएगा, तीन ग्राम हो सकता है। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन, अगर आपके पास जब क्वेश्चन ये पूछा जाए और वहाँ पे आंसर की मैं आपको बी दिया जाए फाइव ग्राम, तो आप पीओ गाइड वन का यहाँ पे रेफरेंस दे सकते हैं, या तो क्वेश्चन कैंसिल होगा या तो आपको मार्क्स मिलेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास ए आ जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं। What kind of articles can we go through post boxes and post bags? Post box और पोस्ट बैग के माध्यम से किस प्रकार की वस्तुएं प्राप्त की जा सकती हैं? Only registered articles, all kind of articles, only unregistered articles या फिर only fully prepaid unregistered articles. Correct answer क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। पूरी तरह से भुगतान किए हुए अपंजीकृत लेखों का वितरण ही पोस्ट बॉक्स और पोस्ट बैग के माध्यम से किया जा सकता है। और एक और चीज़ हम ध्यान में रखनी है कि ये जो आर्टिकल्स होंगे ये पत्र डाक के होने चाहिए, लेटर मेल के होने चाहिए। डी ऑप्शन सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन चलते हैं। V O summary is prepared in which of the following forms? V O सारांश जो है निम्नलिखित में से किस प्रपत्र पर तैयार किया जाता है? तो A C G twenty two A, A C G sixty seven, A C G three A या फिर ए सी जी ट्वेंटी सेवन। ठीक है, तो ए सी जी सिक्सटी सेवन की बात करें, अगर फ्रैंकिंग मशीन को हम याद करें तो उसमें हमने पढ़ा है कि जब भी कोई प्राप्तकर्ता के द्वारा या रेंटर के द्वारा मनी पे की जाती है तो उसको रिसिप्ट एक दी जाती है। कौन से फॉर्म के ऊपर? ए सी जी सिक्सटी सेवन के ऊपर, तो रिसिप्ट फॉर मनी हो जाएगा। आगे चलते हैं, A C G twenty two A की बात करते हैं। ये होता है बी ओ डेली अकाउंट, एक होता है ए सी जी ट्वेंटी टू, वो कौन सा होता है? एस ओ डेली अकाउंट। अगर उसके साथ ए लग जाए, A C G twenty two A हो जाए तो वो कौन सा हो जाएगा? बी ओ डेली अकाउंट हो जाएगा। ठीक है, और हमें यहाँ पे क्या बताना है, बी ओ समरी जो है कौन से प्रपत्र के ऊपर बनाई जाती है। तो इसका सिक्स का सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? ए सी जी। ठीक है, इसका सही आंसर क्या आएगा आपके पास? ए सी जी थ्री ए के ऊपर इसको बनाया जाता है। तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी, ए सी जी थ्री ए के ऊपर B O summary. A C G three के बात करें तो इसके ऊपर कौन सी बनाई जाती है? एस ओ समरी बनाई जाती है। और एच ओ समरी जो होती है वो किसके ऊपर बनाई जाती है? ए सी जी एक के ऊपर। ठीक है, ए सी जी एक के ऊपर, H O summary A C G three के ऊपर, S O summary A C G three A के ऊपर क्या बनाई जाएगी? बी ओ समरी बनाई जाएगी। A C G twenty two A के ऊपर क्या बनाया जाता है? B O daily account A C G twenty two के ऊपर बनाया जाएगा। S O daily account A C G sixty seven receipt for money, कोई भी रेंटर के द्वारा, जैसे हमने पढ़ा था फ्रैंकिंग मशीन के बारे में कि रेंटर कोई भी अगर मनी पे करता है, कोई भी भुगतान करता है तो उसे एक रिसिप्ट दी जाती है ए सी जी सिक्सटी सेवन के रूप में। अगला क्वेश्चन चलते हैं।
How the surplus funds are disposed at the sub post offices, ये भी आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन है postman के लिए, लेकिन अभी पूछा गया है। एक उप डाकघर में अधिशेष धन का निपटान कैसे किया जाता है? By remittance to a treasury और bank, by remittance to another sub office, by remittance to the head post office या फिर ऑल ऑफ these. तो करेक्ट आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा। तो मान लीजिए किसी भी सब पोस्ट ऑफिस उप डाकघर की जो लिमिट है पैसे रखने की वो कितनी है? दस हज़ार रुपये है, लेकिन उसके पास जो है वो पचास हज़ार रुपये हो जाते हैं। अब उसके पास ये जो एक्स्ट्रा फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ हो जाएंगे, इसका निपटान उसके द्वारा कैसे किया जाएगा? तो कैसे किया जाता है, अगर तो वो ट्रेजरी या बैंक स्टेशन के ऊपर स्थित है तो वो ट्रेजरी या बैंक में डिपॉजिट कर देगा, या फिर वो किसी दूसरे सब पोस्ट ऑफिस को भेज सकता है, या फिर अपने अकाउंट ऑफिस यानी कि हेड पोस्ट ऑफिस को भी भेज सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। The daily account of a sub post office is prepared in which of the following forms. तो ये मैंने ऊपर भी आपको बताया, उप डाकघर का जो दैनिक खाता होता है कौन से प्रपत्र के ऊपर इसको तैयार किया जाता है? तो सही आंसर आपके पास ये आ जाएगा A C G twenty two A twenty two के ऊपर इसको तैयार किया जाता है, और A C G twenty two A के ऊपर बी ओ बी ओ आपके पास डेली अकाउंट जो होता है, बी ओ दैनिक खाता है, वो तैयार किया जाता है। सिक्सटी सेवन मैंने ऊपर आपको बताया। Receipt for money A C G three भी हमने ऊपर कर लिया, ठीक है। क्या हो जाएगा? एस ओ समरी हो जाएगा। ए सी जी वन कौन सी हो जाएगी? एच ओ समरी हो जाएगी। ए सी जी थ्री ए क्या हो जाएगी? बी ओ समरी। सभी याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन चलते हैं। Which of the following prepares S O slip. निम्नलिखित में से कौन सा एस ओ स्लिप तैयार करता है? तो अगर हमें पता है कि अकाउंट बैग में जब भी एस ओ स्लिप भेजी जाती है तो हेड ऑफिस से सब ऑफिस को भेजी जाएगी, इसका मतलब उसे तैयार कौन करेगा? हेड ऑफिस के द्वारा किया जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? ए हो जाएगा, क्योंकि जब भी अकाउंट बैग भेजा जाता है H O to S O क्या भेजा जाता है? एच ओ से एस ओ के लिए भेजी जाती है एस ओ स्लिप। तो इसका मतलब हेड ऑफिस में एस ओ स्लिप तैयार करी की जाएगी तभी उसको एस ओ को भेजा जाएगा। तो करेक्ट आंसर आपके पास क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं। Head office summary is prepared in which of the following form. प्रधान कार्यालय सारांश जो है वो निम्नलिखित में से किस प्रपत्र पर तैयार किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हमने कर लिया है, ए सी जी वन के ऊपर इसको तैयार किया जाता है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, Book of receipts for intimations and notices delivered is kept by every postman in which of the following forum. वितरित की गई सूचना और नोटिसों की रसीदों की जो पुस्तक है डाकिया द्वारा कौन से प्रपत्र पर रखी जाती है? ऑप्शन है आपके पास R P fifty three, R P thirty three, R P eight या फिर R P twenty two. Correct answer आपके पास क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा, आर पी फिफ्टी थ्री के ऊपर इसे बनाया जाता है, बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Who fixes the beat of each postman. प्रत्येक डाकिए की गश्त जो है वो कौन निर्धारित करता है? Post master divisional head, D P S या फिर post master general. Correct answer आपके पास क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, पोस्ट मास्टर के द्वारा की जाती है। तो डाकिए की गश्त क्या होती है? जिसके भीतर उसे अपने निर्धारित कर्तव्यों का पालन करना होता है, और अपने निर्धारित कर्तव्यों का पालन उसे कहाँ पे करना है इस चीज़ का निर्धारण जो है वो पोस्ट मास्टर के द्वारा किया जाता है।
Who is responsible for correct delivery of articles and money orders? लेखों और मनी ऑर्डरों के सही वितरण के लिए कौन जिम्मेदार होता है? Post master, P R I, postman या फिर मेल ओवरसीर। करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा, डाकिया, क्योंकि डाकिए कोई वितरण के लिए ये वस्तुएं दिए जाएंगे तो वही इनकी करेक्ट डिलीवरी के लिए जिम्मेदार होता है। तो फोर्टीन्थ की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? सी आ जाएगी। The route list of a village postman is prepared in which of the following form? ग्राम डाकिए की रूट लिस्ट जो होती है कौन से प्रपत्र के ऊपर उसको तैयार किया जाता है? एम फिफ्टी थ्री के ऊपर किया जाता है। तो फिफ्टींथ की सही ऑप्शन आपके पास डी आ जाएगी। Who writes the mail abstract? डाक सार जो होता है किसके द्वारा लिखा जाता है? I R M, head sorting assistant, S R O या फिर H R O. Correct answer क्या हो जाएगा आपके पास? बी हो जाएगा, प्रधान छंटाई सहायक के द्वारा मेल एब्स्ट्रैक्ट को लिखा जाता है। कौन से दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, कौन सी चीज़ें कहाँ पे शामिल की जाएंगी, ये सारी चीज़ें याद कर लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, C R C sends bags to which of the following for further dispatch either through air or surface. C R C निम्नलिखित में से किसको हवा या सतह के माध्यम से आगे भेजने के लिए थैले भेजता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास ये आ जाएगा, ट्रांजिट सेक्शन को। ए ऑप्शन जो है करेक्ट आ जाएगी। अगला क्वेश्चन चलते हैं। A orders are issued by whom? A आदेश जो है वो किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा सुपरिटेंडेंट आर एम एस के द्वारा। कोई से भी ऑर्डर हो, बी ऑर्डर हो, चाहे टी वी ऑर्डर हो, उनको अधीक्षक आर एम एस के द्वारा जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। A bag used to enclose several bags sent to the same office or section, thereby affording protection to them, called as which of the following? एक ही कार्यालय या अनुभाग को भेजे गए कई थैलों को संलग्न करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला थैला जिसमें उन्हें सुरक्षा मिलती है, निम्नलिखित में से क्या कहा जाएगा? Packet bag, transit bag, insured bag या फिर इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा, ट्रांजिट बैग पारवन थैला उसे कहा जाता है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। Which date should be shown on the stamps and seals of a section or mail office? किसी भी अनुभाग या डाक कार्यालय की मोहर और सीलों पर कौन सी तारीख या कौन सी तिथि दर्शाई जानी चाहिए? तो कौन सी तिथि दर्शाई जाती है? जिस दिनांक को अनुभाग या डाक कार्यालय के कामकाज के घंटे शुरू होते हैं, the day date of the day on which the working hours of the set begin, उस दिन की तारीख जब सेट के कामकाज के घंटे शुरू होते हैं, ये ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। What is the preservation period of the order book of a mail office and a section? एक डाक कार्यालय अनुभाग की ऑर्डर बुक की परिरक्षण अवधि क्या है? तो कोई भी अनुभाग या डाक कार्यालय है उसकी जो ऑर्डर बुक होती है उसको तीन साल के लिए संभाल के रखा जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Which of the following stamps and seals are supplied to every set? निम्नलिखित में से कौन सी मोहर और सील हर सेट को सप्लाई की जाती है? Date stamp, name stamp, date seal या फिर all of these. Correct answer क्या आएगा? डी आ जाएगा। ये सभी मोहरें और सीलें जो है प्रत्येक सेट को दी जाती हैं। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी।
Which of the following should not be carried in the portfolio? निम्नलिखित में से किसे पोर्टफोलियो में नहीं रखा जाना चाहिए या उसका वहन जो वो पोर्टफोलियो में नहीं किया जाना चाहिए। तो जितनी भी चीज़ें हैं पूरी लिस्ट आपको अच्छे से याद कर लेनी है। Stamps and seals, due mail list, order book या फिर टी पोर्ट। करेक्ट आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा। चाय का बर्तन जो है वो पोर्टफोलियो में नहीं ले जाया जाता है और बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको पोर्टफोलियो में कैरी किया जाता है, अच्छे से उनको करके जाना है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। Mail abstract for transit sections and mail offices is divided into how many parts? पारवहन अनुभाग और डाक कार्यालयों के लिए डाक सार को कितने भागों में बांटा गया है? Two parts, three parts, four या फिर इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट आंसर क्या आएगा आपके पास? ए आ जाएगा, टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया और टू पार्ट्स कौन कौन से आ जाएंगे? एक आपके पास मेल्स और दूसरा कौन सा आ जाएगा आपके पास? बैग्स आ जाएगा। और ध्यान रखना ट्रांजिट सेक्शन के लिए जो मेल सार होता है एम फोर्टी टू और वहीं पे डाक कार्यालय के लिए डाक सार की बात करें एम फोर्टी थ्री के ऊपर बनाया जाता है। यह भी पूछा जाता है क्वेश्चन। और लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, Transit bags must always be closed and sealed in the presence and under the direct supervision of which of the following? निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति में और प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण के तहत ट्रांजिट बैग को हमेशा बंद और सील किया जाना चाहिए? Head sorting assistant, mail guard, mail agent या फिर all of these. Correct answer क्या आ जाएगा? तो इनमें से कोई भी हो सकता है, जैसे प्रधान छंटाई सहायक, मेल गार्ड या मेल एजेंट। तो इन तीनों में से किसी की भी उपस्थिति में और सीधे पर्यवेक्षण के तहत ही ट्रांजिट बैग को, पारवहन थैले को बंद और सील किया जाना चाहिए। तो ये था आपके पास राजस्थान सर्कल का mts postman का दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन पेपर। बहुत ही आसान से क्वेश्चन पूछे गए हैं और कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो हमने पढ़ा नहीं है, अच्छे से किया नहीं है, आपको क्लासेस में करवाया नहीं है। तो बहुत ही आसान है। इस तरह के क्वेश्चन पेपर में आपके डी ओ पी के एटलीस्ट सभी ठीक होने चाहिए। जी के का एक आधा क्वेश्चन जो आउट ऑफ सिलेबस पूछा, आउट ऑफ सिलेबस नहीं कह सकते, जो हमने नहीं पढ़ा है या पढ़ाया नहीं है उसमें से पूछा गया, बाकी सभी वही क्वेश्चन हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन पेपर में भी अगर अच्छे मार्क्स आप नहीं ला पाते हैं तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है पढ़ाई करने का। तो अच्छे से पढ़िए ताकि इस तरह का क्वेश्चन पेपर आए, कोई भी क्वेश्चन आपका गलत ना हो, क्योंकि एक क्वेश्चन आपका गलत होगा तो आपकी प्रमोशन आपके हाथ से चली जाएगी। तो इस तरह से तैयारी करनी है, किसी भी क्वेश्चन का आंसर गलत हो ही ना सके। तो इसके लिए आपको हमारे साथ जुड़ना है तो आप जुड़ सकते हैं रेगुलर क्लासेस में, और इसी के मैथ वाले पोर्शन के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। धन्यवाद।